नमस्कार, मैं सतीश मेहरा। आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसी योद्धा महिला जिन्होंने कैंसर को हराने के साथ साथ सदी के महानायक कहे जाने वाले सुपरस्टार amitabh bacchan द्वारा आयोजित kaun banega crorepati शो में 12.5 लाख रुपए की राशि जीती है। साथ ही महिलाओं और विशेषकर कैंसर पीड़ितों के लिए प्रेरणा स्रोत बनी है। हरियाणा के टोहाना कस्बे की रहने वाली सरिता सिंगला, जो पिछले 28 सालों से कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से जूझ रही है, उनकी इच्छा शक्ति इतनी मजबूत है कि उन्होंने अढ़ाई दशक पुराना KBC में जाने का अपना सपना पूरा किया है। इसके साथ ही उन्होंने सपना ही पूरा नहीं किया, बल्कि amitabh bacchan द्वारा शो में रखे गए 12 सवालों का जवाब देकर 12.5 लाख रुपए जीते हैं। KBC में 27 नवंबर को प्रसारित हुए शो में जब उन्होंने महान नायक amitabh bacchan के सामने अपनी बीमारी का जिक्र किया, तब amitabh bacchan ने उनकी इच्छा शक्ति और जज्बे को सलाम करते हुए उनकी जबरदस्त प्रशंसा की। शो के दौरान ही सरिता सिंगला ने amitabh bacchan को बताया कि वो 1996 से कैंसर की बीमारी से जूझ रही थी। इसके बाद इलाज के दौरान वो कैंसर से मुक्त हुई, परंतु 2020 में फिर कैंसर के लक्षण दिखाई देने लगे, पर फिर भी वो हिम्मत नहीं हारी। जब 2000 में kaun banega crorepati शो देखा तो इससे उनको संबल मिला। तब उन्होंने कैंसर से लड़ने और KBC में जाने की ठान ली। हालांकि सरिता सिंगला अभी भी कैंसर से जूझ रही हैं और उनका इलाज मुंबई के टाटा कैंसर इंस्टीट्यूट में चल रहा है। सरिता सिंगला का कहना है कि इस गंभीर बीमारी में उनके परिवार का भरपूर साथ और सहयोग मिला, जिससे लगातार उनका मनोबल बढ़ा है। उनका कहना है कि उन्होंने स्नातक तक शिक्षा प्राप्त की है और उनकी धार्मिक व अन्य पुस्तकें पढ़ने में बेहद रुचि है। वो बताती है कि वर्ष 2000 से लगातार KBC शो में आने की कोशिश करती रही। आखिरकार KBC में आने का उनका सपना 24 साल बाद पूरा हुआ। amitabh bacchan ने उनकी तारीफ में कहा कि आप मजबूती से लड़ रही हैं, आपकी ये इच्छा शक्ति आपको एक योद्धा बनाती है, इसलिए मजबूत इच्छा शक्ति के चलते ही गंभीर से गंभीर बीमारी से लड़ते हुए सपने पूरे किए जा सकते हैं। उधर सरिता सिंगला के बेटे अमित ने बताया कि उनकी मां पिछले 24 साल से KBC शो में हिस्सा लेने के लिए लगातार प्रयासरत थी। अमित कहते हैं कि उनकी मां ने इसी साल KBC के लिए विगत जुलाई माह में ही फोन लाइन खुलने पर ऑडिशन दिया तो वे सिलेक्ट हुई। जब उन्हें KBC से फ़ोन आया तो उन्होंने इसे फ्रॉड कॉल समझा, लेकिन बाद में पता चला कि फ़ोन सही है। KBC से आए फ़ोन पर सूचना मिलने के बाद उनके माता-पिता 10 नवंबर को मुंबई चले गए। उसके बाद 12 नवंबर को शो का शूट हुआ।
उनकी मां ने amitabh bacchan के सामने 12 प्रश्नों का सही जवाब देकर 12.5 लाख रुपए की राशि जीती। इससे पहले भी उनकी माता ने 2014 में चंडीगढ़ में और 2022 में अमृतसर में ऑडिशन दिया, लेकिन दोनों ही ऑडिशन में वो सफलता नहीं मिल पाई। आखिरकार 24 साल के बाद इस वर्ष उन्होंने पूरे जोश, जुनून और जज्बे के साथ KBC में पहुंचने का अपना सपना पूरा किया है। साथियों, सरिता सिंगला ने कैंसर से लड़ते हुए न केवल कैंसर को हराने का काम किया, बल्कि KBC जैसे बड़े शो में पहुंचकर दुनिया को दिखा दिया कि महिला अगर ठान ले तो उसके सामने हर मुश्किल आसान हो जाती है। महिलाओं के बारे में किसी ने ठीक ही कहा है कि मत सोचिए कि नारी को दुख से लड़ना नहीं आता है, हर मुश्किल से उसको लड़ना और संघर्षों से टकराना आता है। इसलिए मेरी सभी कैंसर पीड़ितों से अपील है कि वे सरिता सिंगला के इस संघर्ष व सफलता से प्रेरणा लेकर आगे बढ़ें और खुशहाल जीवन जिएं। धन्यवाद।